इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Levolin Synchrobreathe Inhaler is it belongs to a group of medicines called fast-acting bronchodilators or relievers. It is used to treat the symptoms of asthma and chronic obstructive pulmonary disease, yani ki COPD, such as coughing, wheezing, and feeling short of breath. Levolin Synchrobreathe Inhaler gives quick relief from breathing problems when you need it. अधिकांश मामलों में आपको अपने लक्षणों को रोकने के लिए एक और इन्हेलर दिया जाएगा। साथ ही यह दवा जल्दी काम करती है और इसके प्रभाव कई घंटे तक चल सकते हैं। आप इसे दिन के किसी भी समय ले सकते हैं, लेकिन इसे केवल लक्षणों जैसे खांसी, घरघराहट, सांस का कम होना और छाती में जकड़न का पता लगने पर ही इस्तेमाल करें या जब आपको पता हो कि आप एक ऐसी गतिविधि करने जा रहे हैं जो आपकी सांस फुला सकती है। When an asthma attack happens, you should take the number of puffs your doctor recommends. Inhaler device के कई प्रकार होते हैं, इसलिए सुनिश्चित करें कि आप अपने इन्हेलर का सही इस्तेमाल करना जानते हैं, अन्यथा हो सकता है कि ये काम न करें। जब तक आपका डॉक्टर नहीं कहता तब तक इस दवा का इस्तेमाल बंद न करें। अगर आप रुकते हैं तो आपकी सांस की समस्याएं और भी खराब हो सकती हैं। इस दवा के सामान्य साइड इफ़ेक्ट में एक्सीडेंट में चोट लगना, ब्रोंकाइटिस, चक्कर आना, दर्द, फैरिंजाइटिस, नाक रुकना और उल्टी शामिल हैं। ये साइड इफ़ेक्ट अक्सर खतरनाक नहीं होते और उनमें धीरे धीरे सुधार होना चाहिए क्योंकि आपके शरीर को दवा की आदत हो जाती है। इसके अन्य रेयर Side effects हैं और अगर आपको सीने में दर्द, गंभीर सिर दर्द या चक्कर आता है तो आपको सीधे अपने डॉक्टर से बात करना चाहिए। Before using Levolin Synchrobreathe Inhaler, you should tell your doctor if you have high blood pressure, an overactive thyroid gland, a history of heart problems, diabetes, or low levels of potassium in your blood to make sure it is safe. इसके अलावा अगर आप गर्भवती हैं या स्तनपान करा रही हैं तो इस दवा के सेवन से पहले अपने डॉक्टर को बताएं। चूंकि इस दवा के कारण आपको चक्कर आ सकते हैं या शैकीनेस महसूस हो सकती है, इसलिए जब तक आप अच्छा महसूस न करने लग जाएं तब तक ड्राइविंग न करें, साइकिल न चलाएं और टूल्स तथा मशीनरी का इस्तेमाल न करें। आपको धूम्रपान नहीं करना चाहिए क्योंकि यह आपकी फेफड़ों को नुकसान पहुंचाता है और आपकी स्थिति और भी खराब हो सकती है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।